इस रोबोट को कूड़े के धेर में एक महिला की ब्राम लेकिन उसे समझ नहीं आया कि यह क्या है इसलिए उसने इसे चश्मे की तरह सिर पर पहने उसे यह मज़ेदार लगा और अपने सूट केस में रख लिए ऐसे कई अजीब चीजें उसने जमा की थी क्योंकि वह एक साफ करना खूडे को इकठा करना और फिर उसे दबा कर लोहे के चौरस ब्लॉकों में बदलना वह ऐसा करते हुए 700 साल से काम कर रहा था और इन सालों में कोई भी जीवित प्राणी नहीं था बस वह अकेले अपने मनोरंजन के लिए काम करता रह था एक दिन उसने एक बॉक इसकी जिग्यासा से पीछा रही लेकिन वह रौशनी उसे चिड़ाने रौशनी उसे पकड़ने की कोशिशनी लेकिन बहुत सारी रौशनी की किरने उसे घेर आ завont некоторा मे रौट में उस रौशनी का पीछा करते हुए एक खा़ जगह पर आ अक बड़ा रौकेट आकाश से न रोबोट डर गे, लेकिन फिर भी उसके पीछे पीछे चलने रहा, सफेद रोबोट कुछ ढून रहा, वह थकावट के बावजूद लगातार खोजता रहा, तभी रोबोट का दोस्ता, वाली ने उसे चेतावनी लेकिन वह फिर भी गए और सुरक्षित रहा, छोटा रोबोट फिर पकड़ा, लेकिन सफेद रोबोट अब उस पर ध्यान नहीं दे रहा था, और अपने काम में लगा रहा, रात को सफेद रोबोट आराम करने लगा, और रोबोट उसके पास गया, अगली सुबब, सफेद रोबोट जागा, तो उसने एक प्यारा नकली आदम क्योंकि वह अपने साथी को बहुत पसंद करता था, रोबोट की मूर्खता देखकर सफेद रोबोट पहली बार मुस्कुराया और अपना नाम इवा बना, लेकिन तभी एक गंभीर परिस्थितिया, अंधेरे में इवा ने वाली को पुकारा और वाली ने उसे अपने घर ले जाकर अपनी अनमोल चीजें देखके, लेकिन इवा की शक्तियों के कारण रोबोट का घर लगभग नश्ट में रोबोट ने उसे अपना नया पाया हुआ उपहार दिया